आतंकी Shahnawaz का बड़ा कबूलनामा, दहशत फैलाने के बड़े बड़े प्लान डिकोड, Maldives की महिला ने किया ब्रेन वॉश, देश भर में बम विस्फोट की पूरी तैयारी। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। Delhi Police और सेंट्रल एजेंसियों के सामने आईएसआईएस के आतंकी Shahnawaz आलम का बड़ा कबूलनामा सामने आया है। Delhi Police की Special Cell को बीते साल अक्टूबर में एक बड़ी कामयाबी मिली थी। आईएसआईएस टेरर मॉड्यूल के आतंकी इंजीनियर Shahnawaz उर्फ शैफी उज़मा को Delhi Police की Special Cell ने गिरफ्तार किया था। वहीं अब उसकी कुंडली खंगालने के बाद सुरक्षा एजेंसियां हैरान है। पता चला है कि Shahnawaz एक Maldives की महिला के संपर्क में था। वो महिला ही Shahnawaz की हैंडलर थी। Shahnawaz ने आतंकियों को पैसे भी भेजे थे। तो आज इसी खुलासे पर बात करते हैं और जानते हैं कहां-कहां जुड़े हैं Shahnawaz के तार। भारत और Maldives के रिश्ते इस वक्त संकट के दौर से गुजर रहे हैं। चीन समर्थित नेता मोहम्मद मुइज्जू के राष्ट्रपति बनने के बाद से ही Maldives और भारत के बीच तनाव बढ़ने लगा है। यहां तक कि Maldives के मंत्री भी भारत और पीएम मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणियां कर रहे हैं। इसी बीच Maldives को लेकर एक ऐसा खुलासा हुआ है जिससे भारत की सुरक्षा एजेंसियां हाई अलर्ट आ गई हैं। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। दरअसल Delhi से गिरफ्तार आईएसआईएस आतंकी Shahnawaz आलम की कुंडली खंगालने के बाद सुरक्षा एजेंसियां हैरान हैं। पूछताछ में बड़े-बड़े खुलासे हुए हैं। दहशत फैलाने के बड़े-बड़े प्लान डिकोड हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि उसने भारत में धमाकों की बड़ी साजिश रची थी जो पूरी तरह तैयार भी थी। अगर उसकी गिरफ्तारी ना होती तो ना जाने क्या हो जाता। आपको बता दें कि Shahnawaz को Delhi Police की Special Cell ने बीते साल 2 अक्टूबर 2023 को गिरफ्तार किया था। Shahnawaz ने बताया कि आतंकी घटनाओं को अंजाम देने के लिए उसे दो लोगों से आदेश मिल रहे थे। Shahnawaz का एक आका पाकिस्तान में बैठा हुआ जिसका नाम अबू सुलेमान है, तो वहीं वो Maldives की एक महिला के भी लगातार संपर्क में बना हुआ था। उससे पूछताछ में पता चला है कि वो Maldives की एक महिला के संपर्क में था और वो Shahnawaz का ब्रेन वॉश कर रही थी। अब ये सवाल है कि Shahnawaz Maldives की इस महिला के संपर्क में कैसे आया? तो जवाब है दोनों टेलीग्राम चैनल केस पर्ल के जरिए संपर्क में आए थे, कांटेक्ट में आए थे। महिला खुद को चैनल का एडमिन बताया करती थी। उसने बताया कि वो आईएसआईएस के शिविर के लिए फंड जुटाने का काम करती है।
यानी शुरुआती बातचीत शिविर के लिए दान के इर्द गिर्द घूमती रही। इसके बाद महिला ने बताया कि वो 2015 में सीरिया भाग गई थी। पुलिस की जांच रिपोर्ट में ये लिखा है कि महिला ने Shahnawaz को अपने भाई का व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया। Shahnawaz ने उसे संपर्क किया और अल हवल कैंप में पैसे भेजने के तरीकों के बारे में पूछा, जिसके बाद उसे केरल में एक टीचर का संपर्क दिया गया। पुलिस का कहना है कि Shahnawaz ने गूगल पे का इस्तेमाल करके टीचर को पैसे भेजे और दो हफ्ते बाद Maldives महिला ने बताया कि पैसे मिल गए हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि एक महीने बाद उसने केरल के कांटेक्ट के जरिए उसी महिला को फिर से चालीस हजार रुपए भेजे। Shahnawaz ने पैसे भेजने के लिए अपनी पत्नी बसंती पटेल के खाते का इस्तेमाल किया था। पुलिस दस्तावेज में लिखा गया है कि ट्रांसफर के बाद Shahnawaz का टेलीग्राम के जरिए ही आईएस से जुड़े लोगों कासिम खुरासानी, कश्मीरी, हुजैफा और आशिफ अफगानी से राब्ता करवाया गया था। कुछ समय बाद हुजैफा और कासिम खुरानी की आईडी बैन हो गई थी, लेकिन वो आशिफ के संपर्क में रहा और भारत में आईएस के विस्तार पर चर्चा करता रहा। Shahnawaz Alam से पूछताछ के बाद अब जांच एजेंसियों को Maldives की संदिग्ध महिला की तलाश है, जहां Shahnawaz के अल हवल कैंप से संपर्क ने सुरक्षा एजेंसियों को हिलाकर रख दिया है। Shahnawaz के Maldives की इस महिला के जरिए सीरिया कैंप का कनेक्शन सामने आया है, जिससे Agencies भी सकते में आ गई हैं। आईएसआईएस अपनी महिला सैनिकों के जरिए हिंदुस्तान में यूथ का ब्रेन वॉश करवाकर संगठन में रिक्रूटमेंट करा रहा है। Shahnawaz के खुलासे के बाद भारतीय सुरक्षा एजेंसियां हाई अलर्ट मोड पर आ गई हैं। उन्हें शक है कि ये शिविर जो इस्लामिक स्टेट के नाम पर आतंकवादियों की आपूर्ति का स्रोत बन गया है, संभव है कि वो भारत से और भी भर्ती करा रहा है। शिविर के कुछ हिस्सों पर नियंत्रण करना असंभव है और आईएसआईएस अपनी वफादार महिला सैनिकों की मदद से एक अच्छे जीवन का झांसा या धमकियां देकर नए लड़कों की भर्ती करा रहा है। इराक से आई खबरों के मुताबिक अमेरिकी सरकार इस बात से परेशान है कि किस तेजी से ये शिविर इस्लामिक स्टेट के आतंकियों के रिश्तेदारों को शामिल करने और आतंकवादी समूह के प्रति वफादार व्यक्तियों को तैयार करने का अड्डा बन गया है। विशेष सेल के निगरानी आधारित ऑपरेशन और उत्तर भारत में 200 से अधिक जगहों पर छापेमारी के सिलसिले में Shahnawaz की गिरफ्तारी पिछले साल अक्टूबर में हुई थी। उसे दो साथियों अरशद वारसी और मोहम्मद रिजवान अशरफ के साथ पकड़ा गया था। ये दोनों भी इंजीनियर हैं। ये तीनों पूरे देश में बम विस्फोट करने के अंतिम चरण में थे और Delhi, मुंबई, गुजरात, अयोध्या के साथ साथ कई स्थानों की रेकी भी कर चुके थे। इससे पहले आतंकी Shahnawaz Alam ने खुलासा किया था कि पुणे महाराष्ट्र मॉड्यूल के निशाने पर मुंबई और गुजरात के शहर हैं।
आईएसआईएस अपने आतंकी के जरिए गोधरा कांड का बदला लेने के लिए पूरे गुजरात में सिलसिलेवार तरीके से बड़े बम विस्फोट कराना चाहती थी। वहीं Shahnawaz ने बताया कि अपने हैंडलर अबू सुलेमान के कहने पर दो आतंकवादियों ने अहमदाबाद, वडोदरा और सूरत की घेराबंदी करने का फैसला किया। यह हमला गोधरा दंगों का बदला लेने के लिए किया जाना था। वहीं गुजरात में बड़े आतंकी हमले के लिए बाकायदा जनवरी 2023 में रेकी भी की गई थी। अहमदाबाद में रेकी के दौरान Shahnawaz railway station, cinema hall, university, VIP रास्ते, नेताओं के रूट, बोहरा मस्जिद और साबरमती आश्रम गया था। खुलासा ये भी हुआ है कि आतंकी Shahnawaz अहमदाबाद ट्रेन से पहुंचा। रेकी के लिए उसने किराए पर बाइक ली। गांधीनगर में Shahnawaz ने आरएसएस कार्यालय, वीएचपी कार्यालय, बीजेपी कार्यालय, उच्च न्यायालय, जिला अदालत, सत्र न्यायालय की रेकी की। Shahnawaz वडोदरा भी गया था। वहां उसने रेलवे स्टेशन, सिविल और जिला कोर्ट की रेकी की। इन जगहों की आतंकवादियों ने वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी की और विदेश में बैठे हैंडलर्स को पूरी डिटेल भेजी थी। खुलासा ये भी हुआ है कि वडोदरा में रेकी के दौरान Shahnawaz ने रेलवे स्टेशन के पास एक हॉस्टल में कमरा लिया। सूरत में रेकी के दौरान Shahnawaz हीरा बाजार, जिला अदालत और इस्कॉन मंदिर गया था। इस पूरी वारदात के लिए आतंकी किराए की बाइक का इस्तेमाल किया करता था। संगठन के हैंडलर अबू सुलेमान के कहने पर गुजरात को टारगेट करने का प्लान भी बनाया था। सूत्रों के मुताबिक आईएसआईएस के नाम पर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई ये बड़ा खेल कर रही है। वहीं पूछताछ में ये भी सामने आया है कि Shahnawaz महाराष्ट्र के नागपुर से इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर चुका है। उसने माइनिंग में इंजीनियरिंग की है। उसके मोबाइल से कई तस्वीरें बरामद हुई, जिसके बाद खुलासा हुआ कि वो घर में ही आईईडी बना रहा था। आतंकी Shahnawaz से Delhi Police और सेंट्रल एजेंसियां पूछताछ कर रही हैं। वहीं पुणे आईएसआईएस मॉड्यूल के कई आतंकी अभी फरार चल रहे हैं। उनकी तलाश में एजेंसियां लगातार काम कर रही हैं, लगातार तलाशी ले रही है। वहीं पिछले जुलाई में पुणे में एक छापेमारी के दौरान Shahnawaz बचकर निकल गया था। तब उसे मोस्ट वांटेड लिस्ट में शामिल किया गया था। तब NIA ने उसकी गिरफ्तारी के लिए पांच लाख रुपए का इनाम भी घोषित किया था। उसके बाद 2 अक्टूबर 2023 को Shahnawaz उर्फ शफी उज़मा को Delhi Police की Special Cell ने दक्षिणी Delhi के जैतपुर में एक ठिकाने से गिरफ्तार किया था। ऑपरेशन के दौरान उन्होंने दो अन्य व्यक्तियों को भी हिरासत में लिया था, जिनकी NIA को तलाश थी। सुरक्षा बलों ने Shahnawaz के ठिकानों से बम बनाने का साहित्य, जो पाकिस्तान स्थित आकाओं से भेजा गया था और अन्य आपत्तिजनक सामग्री बरामद की थी। वहीं अब पूछताछ में कई बड़े-बड़े खुलासे हो रहे हैं, जहां पता चला है कि Maldives में रहने वाली एक रहस्यमयी महिला ने गिरफ्तार आतंकवादी मोहम्मद Shahnawaz का ब्रेन वॉश किया। जांच में पता चला है कि ये महिला गिरफ्तार आतंकवादी मोहम्मद Shahnawaz के लिए हैंडलर के रूप में काम कर रही थी। Shahnawaz पाकिस्तान में बैठे अपने आका अबू सुलेमान के साथ-साथ Maldives की रहने वाली महिला के संपर्क में भी था। वो महिला ही Shahnawaz की हैंडलर थी। Shahnawaz ने आतंकियों को पैसे भी भेजे थे। Shahnawaz के खुलासे के बाद अब जांच एजेंसियों को Maldives की संदिग्ध महिला की तलाश है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।